श्रीलंका के खिलाफ अंतिम ओवर में अय्यर और जडेजा का तूफान देखकर श्रीलंका वालों के परखच्चे उड़ गए। जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि श्रीलंका की टीम है जो वो उसके कुछ समझ में नहीं आ रहा कि करें कि क्या करें। जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि श्रीलंका के खिलाफ अंतिम ओवर में जब श्रेयस अय्यर और जडेजा का तूफान आया तो पूरी की पूरी श्रीलंका की टीम है सोच में पड़ गई। जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि आज विश्व कप 2023 के तैंतीसवें मुकाबले में भारत का सामना श्रीलंका से है। यह मैच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जा रहा है। टीम इंडिया छः में से छः मुकाबले जीतकर मजबूत स्थिति में है, जबकि श्रीलंका के छः मैच में सिर्फ दो मैच जीती है। चार मैचों में उन्हें करारी हार का सामना करना पड़ा है। आज जीत से भारत सेमीफाइनल में अपनी जगह लगभग पक्की कर लेगा। वहीं श्रीलंका के लिए यह करो या मरो हार का उसका रास्ता बेहद ही मुश्किल हो जाएगा। जी हाँ, श्रीलंका के इस मैच को हारने के बाद उसका रास्ता के बाद काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए। जी हाँ, श्रीलंका के कप्तान कुशल मेंडिस ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला लिया। पहले बल्लेबाजी करने उतरी हमारी भारतीय टीम ने स्कोर जो है वो तीन सौ सत्तावन बना दिया। जी हाँ, इंडिया टीम का जो स्कोर बना है वो तीन सौ सत्तावन बना है और श्रीलंका को जीतने के लिए तीन सौ अट्ठावन रन चाहिए। लेकिन मैं आपको बता दूं कि तीन सौ सत्तावन रन कैसे बना है, लाइव प्रूफ आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, क्रिकेट से जुड़ी जानकारी पाना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर करिए। मैं आपको बता दूं कि आज जो है श्रेयस अय्यर और जडेजा का तूफानी बल्लेबाजी देखकर जो है जो, जो, जो श्रीलंका की टीम है उसके भी समझ में नहीं आ रहा कि वो क्या करे, क्योंकि जो रन बन पाए थे वो लगभग ढाई सौ रन बन पाए थे हमारी इंडिया टीम से। लेकिन उसके बाद जो लास्ट ओवर में बारी आई श्रेयस अय्यर और जडेजा की, दोनों लोगों ने इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया कि छक्के पर छक्के और गगनचुंबी चौके लगा करके जो स्कोर पहुंचा दिया वो तीन सौ सत्तावन, जी हाँ, तीन सौ सत्तावन स्कोर बना दिया, क्योंकि लगभग अट्ठासी रन बनाए जडेजा ने और श्रेयस अय्यर ने भी लगभग अस्सी से बयासी रन ठोक डाले। स्कोर तीन सौ सत्तावन पहुंच गया और अब जो श्रीलंका के वालों के समझ में नहीं आ रहा है, श्रीलंका की हार पक्की है। फिलहाल आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए। मिलते हैं अगली नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।